नमस्कार दोस्तों तो आज की वीडियो का जो प्रमुख कथन है तो वो है छियासठ। तो कथन है, इनकी भाषा ललित और सानुप्रास होती थी। तो बताना है ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसके लिए कहा है और ये कथन किसका है। तो जो ये कथन है, इनकी भाषा ललित और सानुप्रास होती थी, ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और ये कहा गया है चिंतामणि त्रिपाठी के लिए। आपको ये याद रखना है। आगे है सतासठ, भाषा चलती होने पर भी अनुप्रासयुक्त होती थी। तो ये कथन किसके लिए है? तो ये है बेनी के लिए और कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। अगला कथन है सिक्सटी एट। तो कथन है, इस ग्रंथ को इन्होंने वास्तव में आचार्य के रूप में लिखा था, कवि के रूप में नहीं। तो ये कथन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एनटी नेट की परीक्षा में से पहले भी पूछा गया है, अब भी पूछे जाने की संभावना है, इसे आप नोट कर रखें। तो ये कथन किसके लिए कहा है? ये कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भाषा भूषण ग्रंथ के लिए। जो ये भाषा भूषण ग्रंथ है, ये है महाराज जसवंत सिंह का। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है सेवेंटी, तो पूछा गया है, इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न माना जाता है। तो प्रश्न बन सकता है कि ये कथन किसके लिए है? तो ये है बिहारी सतसई के लिए कथन, और किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। अगला कथन है सेवेंटी वन, तो पूछा गया है, इसमें तो रस के ऐसे छींटे पड़ते हैं जिससे हृदय कलिका थोड़ी देर के लिए खिल उठती है। कथन है, इससे तो रस के ऐसे छींटे पड़ते हैं जिनसे हृदय कलिका थोड़ी देर के लिए खिल उठती है। किसके लिए कहा गया कथन है? तो ये कथन भी बिहारी सतसई के लिए कहा गया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा। अगला है सेवेंटी टू, तो कथन है, यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत बंसली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। तो प्रश्न बन सकता है कि ये कथन किसके लिए कहा गया है? तो ये कहा गया है बिहारी की बिहारी सतसई के लिए, और कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। अगला कथन है सेवेंटी थ्री, तो कथन है, जिस कवि में कल्पना की संहार शक्ति के साथ भाषा की संहार शक्ति जितनी अधिक होगी उतनी ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। तो ये कथन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये कथन कहा गया है बिहारी के लिए, क्योंकि बिहारी के द्वारा अपनी सतसई की रचना बहुत ही अनूठे ढंग से वर्णित की थी और उनका जो बिहारी सतसई है हिंदी साहित्य का एक रत्न माना जाता है। अगला है सेवेंटी फोर, बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक थी। तो ये कथन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कथन है सेवेंटी फोर, तो पूछा गया है, कविता उनकी श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे ही रह जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है। ये कथन कहा गया है बिहारी के लिए और कहा है रामचंद्र शुक्ल ने। कथन को फिर से पढ़ते हैं, कविता उनकी श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे ही रह जाती है। तो ये कथन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला कथन देखते हैं सेवेंटी सिक्स, भाषा इनकी बड़ी स्वाभाविक, चलती और व्यंजनापूर्ण होती थी। तो ये कथन है मंडन के लिए शुक्ल जी का। कथन फिर से पढ़ते हैं, भाषा इनकी बड़ी स्वाभाविक, चलती और व्यंजनापूर्ण होती थी। मंडन के लिए ये कथन कहा गया है। अगला है सेवेंटी सेवन, कथन है, इनका सच्चा कवि हृदय था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसके लिए कहा है कि इनका सच्चा कवि हृदय था? तो ये कहा था मतीराम के लिए। अगला है सेवेंटी एट, तो पूछा गया है रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़ और किसी कवि में इनके जैसी चलती भाषा और सरल व्यंजना नहीं मिलती। तो ये कथन कहा गया है मतीराम के लिए। कथन को फिर से पढ़ते हैं, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़ और किसी कवि में इनके जैसी चलती भाषा और सरल व्यंजना नहीं मिलती है। तो कथन है मतीराम के लिए। अगला कथन है सेवेंटी नाइन, कथन है उनके प्रति भक्ति और सम्मान की प्रतिष्ठा हिंदू जनता के हृदय में उस समय भी थी और आगे भी बराबर बनी रही या बढ़ती गई। तो ये कथन किसके लिए है और किसका है? तो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और कहा गया है भूषण के लिए। इसे याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कथन भी। अगला है एटी, तो पूछा गया है भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए हैं। कथन किसका है और किसके प्रति है? तो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और भूषण के लिए है। कथन को फिर से पढ़ते हैं, भूषण के वीर रस के उद्गार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए हैं। तो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और भूषण के लिए है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर बता दूं, अगर अभी तक आपने हमारे बाकी पार्ट को नहीं देखा है जो शुक्ल जी पर आधारित बने हुए पार्ट हैं वीडियो के, तो आप उन्हें भी देख सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में ही इसकी पीडीएफ के लिए भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारे telegram ग्रुप के साथ जुड़ सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।